फिप्राइस थान शेते सीद मठिया के ग्रामीनों ने गाउं के चट घाट पर ग्राम परधान द्वारा रोक लगाये जाने के बिरोध में डियम कार एले के समक्ष परदशन किया तथा जीला प्रसासन से मांग किया है कि वर्सों से चले आरे चट परब को संपन कराने की व्योस्था कराएं परदशन का नेतरोते करते हुए एक ग्रामीन ने कहा कि ग्राम परधान द्वारा चट घाट का पट्टा किये जाने से यह समस्या उत्पन हुई है जिसे ग्रामीन चट की पूजा नहीं कर पा रहे हैं गुरप नियूस से बात करते हुए ग्रामीन ने कहा मंट्टू यादो मठिया हम पिप्राइस थाने पोश्ट कुसमी बजार मठियां ग्राम सभा से आ हुए हैं हमारे छट गाट को अबैद कपजा किया गया है जो की पट्टा कर दिया गया है चुकि उचित नहीं है हम उसे खाली कराना चाहते हैं हमारे गाओं की सभी बेटियों बहु और माताय वहाँ छट गाट पे पूजा करती हैं जो की कपजा कर दिया गया है और वहाँ पे बिल्कुल जगए नहीं है प्रसासन से हमें कोई भी आश्वासन नहीं है वे हमारी सुनवाई नहीं कर रहा है वहाँ पे करीब दो 108 या नौ से पूजा हो रहा है इसके पहले भी होता था लेकिन इतना प्रचलन आगे नहीं था इसलिए जो है कि स्लो था लेकिन इस समय प्रचलन बढ़ने के नाते वहाँ पे बहुत जादे भीड होती है गाओ की लगबग 80% जनता वहाँ पे जाती है बहुत बेटिया जाती है लेकिन उसे प्रधान जी सुन नहीं रहा है और प्रसासन भी सुन नहीं रही है प्रधान जी उसे खाली नहीं कराना चाहते हैं वह पैसा लेकर उसे पट्टा करती है